हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल पीके फैंटेसी में। अब हम कवर कर रहे हैं W league, जिसमें मैच खेला जाएगा Central Coast versus Melbourne City. ये मैच वुमेन का है, जिसका फुटबॉल एनालाइज करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ पीके फैंटेसी को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल की घंटी को ऑन कीजिएगा और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पर ज्वाइन होना ना भूलिएगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो चलिए शुरू करते हैं डिटेल एनालाइज। आज सबसे पहले पॉइंट टेबल की बात की जाए तो दोस्तों, पॉइंट टेबल में Melbourne City women second position पर है और सेंट्रल कोस्ट वुमेन की बात की जाए तो नाइन्थ पोजीशन में। पोजीशन को देखते हुए आपको लग रहा ही होगा कि आ, सबसे ज़्यादा टॉप पर टीम है मेलबोर्न सिटी। इसके पास काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं जो ज़्यादा गोल स्कोरिंग थ्रेट रखते हैं। सात मैच में मेलबोर्न पाँच विन किए हैं और सेंट्रल कोस्ट ने छः मैच प्ले किए हैं इस टूर्नामेंट में, अभी तक दो विन ही कर पाए। आज का चांस है कि मेलबोर्न की टीम आज थ्री वन से विन कर सकती है। इसको देखते हुए हमें टीम बनानी। तो कौन से गोल स्कोरिंग थ्रेट प्लेयर है, कौन से इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करते जाइएगा। सबसे पहले सेंट्रल कोस्ट की पॉसिबल लाइनअप के बारे में हम डिस्कस करते हैं दोस्तों। तो गोलकीपर सेक्शन से आपको खेलते हुए नजर आएंगे कैसी डोमिट। डिफेंस से बात की जाए तो अन्नाबेल मार्टिन जो काफ़ी अच्छी डिफेंसिव प्लेयर है और डिफेंस से बीस से पच्चीस पॉइंट दे सकती हैं। एशले अरविंद ठीक ठाक प्लेयर हैं, आगे बहुत ही क्लीन शॉट होता है तो इसके इनके पॉइंट आएंगे पैंतीस से चालीस, नहीं तो इन्हें अपनी टीम में ड्रॉप कर सकते हों। जे एम डी वर्ल्ड के तीस से पैंतीस पॉइंट आ सकते हैं, नाइन्टी मिनट खेलता है। गुड डिफेंसिव प्लेयर, प्लीज़ अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। टायरन किंग की बात की जाए तो इन्होंने एक हेडर में इस लीग में एक गोल स्कोर भी किया है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। आज के मैच में डिफेंसिव प्लेयर फर्स्ट चॉइस बनती हैं। मिड सेक्शन की बात की जाए दोस्तों, बिना ग्लालिक जो अच्छे अटैकिंग प्लेयर हैं, जिन्होंने हालिया फॉर्म को देखते हुए दो गोल और एक असिस्ट प्रोवाइड किया है अपनी टीम के लिए, इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं, ट्राई कर सकते हो। इसाबेल गोमेज डिफेंसिव मिडफील्डर है, इंटरसेप्शन टैकल, चांस क्रिएशन के पॉइंट दे सकते हैं, तो इम्पोर्टेंट हो सकते हैं और ट्राई कर सकते हो। पीजी हिलवा अटैकिंग प्लेयर हैं, shot and target, chance creation के पॉइंट देगी और गोल स्कोरिंग थ्रेट रखते हैं। आप चाहो तो अपनी जीएल टीम में डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो।
टेस कुलिकन की बात की जाए तो मिडफील्ड सेक्शन है, अभी आज के मैच में खेल सकते हैं, ओनली जीएल में ट्राई कर सकते हैं, एसएल में अवॉइड कीजिए। स्ट्राइकर सेक्शन से बात की जाए दोस्तों, अल्नाइज राप्सन जिन्होंने एक गोल स्कोर किया है, आज के मैच में खेल सकते हैं। आ, तो आपको लगता है कि गोल स्कोर करेगी तो ट्राई कीजिए, आपको नहीं लगता है तो प्लीज़ ड्रॉप कीजिए। हमें नहीं लगता है कि आज के मैच में गोल स्कोर नहीं कर पाएगी। रोला बदालविया की बात की जाए तो इन्होंने एक गोल का स्कोर किया है। स्ट्राइकर सेक्शन में दिए हुए लिस्टेड इंपॉर्टेंट प्लेयर है, चाहो तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो और आपको लगता है कि गोल नहीं करेगी तो ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि पॉइंट टेबल में सामने मेलबोर्न की टीम है तो गोल आएगा तो एक आधा गोल आ सकता है, ज़्यादा गोल के चांसेस नहीं हैं। अब दोस्तों मेलबोर्न सिटी वुमेन की पॉसिबल लाइनअप की तरफ हम चलते हैं तो इनके गोलकीपर सेक्शन से हो गई प्रॉक्स, ओनली इन्हें जीएल में ट्राई कर सकते हैं क्योंकि मेलबोर्न वुमेन की टीम स्ट्रॉन्ग है तो शॉर्ट एंड टारगेट ये ज़्यादा लेंगे तो आगे वाला गोल ज़्यादा सेव कर सकता है, तो इसे अपनी जीएल में ट्राई कर सकते हैं। क्या पेनल्टी मिल जाए और सेव कर जाए तो बात अलग है। डिफेंस से बात की जाए तो कैरी रोटाबक्स हो गई जो ठीक ठाक प्लेयर है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। टेरी ऑटो अटैक अटैक एक्टिव प्लेयर है, आज के मैच में कुछ अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। आज के मैच में 40 से 15 पॉइंट देने की क्षमता रखती है, ज़रूर अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा। लीवारी भी अच्छे प्लेयर हैं, कीमेला भी अच्छे प्लेयर हैं, इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। कैटले ट्रॉफी के एक डिफेंसिव प्लेयर हैं, अगर आपको लगता है कि लो स्कोरिंग मैच होगा तो डिफेंसिव पॉइंट आपको दे सकती हैं। रेना प्लोनिका की बात की जाए, अटैकिंग प्लेयर है, short and target chance creation के ज़्यादा पॉइंट देगी तो इंपॉर्टेंट है। इन्होंने इस सीरीज में एक गोल और तीन असिस्ट प्रोवाइड किए हैं, तो ज़रूर अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा डेफिनेटली। डैनियला ग्ललक की बात की जाए दोस्तों, दो गोल और एक असिस्ट प्रोवाइड किया है, इंपॉर्टेंट है, ज़रूर अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा आज के मैच में। लॉरा उजेस डिफेंसिव प्लेयर हैं और फिफ्टी फिफ्टी चांस है कि आज के मैच में खेले। आप बिल्कुल हाई रिस्क लेते हो तो ही ट्राई कीजिए, फिलहाल के लिए ड्रॉप कर सकते हैं। हन्ना विलिंगसन की बात की जाए, स्ट्राइक सेक्शन में लिस्टेड है दोस्तों, दो गोल का स्कोर किया है, आज के मैच में गोल या असिस्ट आ सकता है, इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। होली क्रिस्टी मनोकर्मा जो इनके इंपॉर्टेंट स्ट्राइकर है, नंबर वन प्लेयर है, छः गोल और दो असिस्ट प्रोवाइड किए हैं, कंटिन्यू हर मैच में गोल स्कोर कर रही है तो इंपॉर्टेंट है, पेनल्टी टेकर है, अपनी टीम में डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा। तो अब आपके सामने लाइव टीम हम बनाने जा रहे हैं, वीडियो अच्छा लगे तो साथ में लाइक भी करते जाइएगा। गोलकीपर सेक्शन से डी डाउनलोड को हम डेफिनेटली ट्राई करेंगे। अब डिफेंस से बात की जाए दोस्तों, आज के मैच में टी किंग को डेफिनेटली ट्राई करना है, मार्टिन को ट्राई करना है डेफिनेटली।
आज के मैच में पॉइंट दे गए। इसके बाद में आपको जे ग्रसो को ट्राई करना है, डेफिनेटली खेलेगी। और इसके बाद में एक प्लेयर अगर और चाहते हो तो आप फोर डिफेंडर यूज़ करना चाहते हो तो दोस्तों वाल्ड्रेव और ओटो दोनों में से किसी को भी ट्राई कर सकता है एज यूज चॉइस। बाकी कोई प्लेयर खास नहीं है अपनी एसएल टीम में यूज करने के लिए। इरविन रोशन बस इम्पोर्टेंट प्लेयर नहीं है, इतने खास नहीं है, तो फिलहाल के लिए तीन को देख रहे। इसके बाद में चौथा इसे हम ले लेंगे। इसके बाद में मिड प्लेयर की बात की जाए तो दोस्तों आज के मैच में डी क्लिनिक इम्पोर्टेंट प्लेयर है, आर प्लोनिका वेरी इम्पोर्टेंट प्लेयर हैं। स्ट्राइकर सेक्शन की तरफ ले चलता हूं आपको, तो स्ट्राइकर सेक्शन में आज के मैच में खेलेगी तो इन्होंने एक गोल और दो असिस्ट प्रोवाइड किए हैं, तो इम्पोर्टेंट हो सकती हैं, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में। और बादलिया और राशमैन ने एक एक गोल का स्कोर किया है, इम्पोर्टेंट हो सकती हैं। तो फिलहाल के लिए मैं ट्राई कर रहा हूं दोस्तों आज के मैच में एच माने को और एच विल्सन को, दो प्लेयर अपने इम्पोर्टेंट प्लेयर आ गए। अब एक बाकी प्लेयर हम मिड सेक्शन से ट्राई करेंगे, हमें नहीं लगता है कि स्ट्राइकर सेक्शन से इनका कोई भी गोल आ सकता है, तो बी क्लिनिक को डेफिनेटली ट्राई करेंगे, गोल स्कोरिंग थ्रेट है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसके बाद में हम अपनी टीम में गोमेज को ट्राई कर रहे हैं दोस्तों, इम्पोर्टेंट हो सकती हैं। बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो आज के मैच में हमें लगता है कि सी क्रिस्टन फर्स्ट चॉइस की बात की जाए, सी क्रिस्टन सेकंड चॉइस की बात की जाए तो आर पोलाटिन अग्रेसिव प्लेयर है, कभी भी गोल स्कोरिंग थ्रेट जरूर ट्राई कीजिएगा। तो फिलहाल के लिए हम ट्राई कर रहे हैं आर पोलोनिका को। वाइस कैप्टन की बात की जाए एस क्रिस्टन को, आप एच वेनिंगटन्स को भी ट्राई कर सकते हैं। मिड सेक्शन से बी क्लिनिक को ट्राई कर सकते हो। और डिफेंसिव सेक्शन से ए मार्टिन किंग और जे जे ग्रूसो को ट्राई कर सकते हो। और गोलकीपर सेक्शन से आप डी सी डामुट को कैप्टन और वाइस कैप्टन जीएल में कर सकते हो। ये हमारी टीम है, फाइनल टीम। टीम को सेव कर लेते हैं। टीम का प्रीव्यू ये है दोस्तों, सिक्स फाइव का कॉम्बिनेशन है दोस्तों, सिक्स फाइव का कॉम्बिनेशन है। सिक्स फाइव के कॉम्बिनेशन के देखते हुए ये हमारी टीम बनाई है। आ, ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ पीके फैंटेसी को सब्सक्राइब कीजिएगा और फाइनल टीम पाने के लिए हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ रहेगा।